संसत की सुरक्षा में चूक मामले में बड़ी साज़िश का परदापाश हुआ है सूत्रों के मताविक चारो आरोपी संसत तक साथ कलर स्मोक लेकर पहुँच वे थे जिसमें से एक कैन लेकर एक आरोपी लोगसभा में पहुँच गया था आरोपी ने तीन प्लाइन तयार किये थे आरोपी ने संसत में विरोध से पहले इंटरिनेट पर संसत की सुरक्षा से जुड़े पुराने वीजियो भी देखे थे आरोपी ललत नहीं संसत के अंदर विरोध कर बड़ा संदेश देने का प्लाइन तयार किया था अब तक की पूश्टाच में ललिट ज्छा खुद को पूरी साज़िश का मास्टर माइंट बता रहा है इस पूरी घटना के दोरान आरोपी ललिट संसद परिसर में ही मौजूद था आला कि बाद में वो पकड़े जाने के डर से फरार हो गया था दो दिन तक वो पूलिस को चकमा देत रहा लेकिन गुरुबार देर रात उसने दिल्ली पूलिस के सामने सरेंडर कर दिया और सुत्रों के मताबे कूश्टाच में उसने ये कबूल कर लिया कि उसके इशारे पर ही संसद में स्मोक कलर अटैक की साजिश रची गई थी दीन दिन पहले 13 दिसंबर को संसद की सुरक्षा में सेन लगाई गई थी एक ही वक्त पर संसद के अंदर और बाहर ललित के साथियोंने बवाल कर दिया था पकड़े जाने से पहले उन्होंने जूते में चिपा कर रखा कलर स्प्रे निकाला और उसे हवा में उड़ा दिया ठीक उसी समय संसद के बाहर भी ललित के दो साथी नीलम और अमोल को हंगामा करने के आरोप में पकड़ लिया गया जब गुरुवार देर रात ललित ने ठाने में सरेंडर कर दिया पुलिस सूत्रों के मताबिक वो महेश नाम के अपने दोस्त के साथ पुलिस टेशन पहुंचा जहां पुलिस ने उसे गिरफ़तार कर लिया फॉरन पुलिस की एक टीम ने उससे पुष्टाज भी शुरू करती दावा है कि पुष्टाज में ललित ने संसद की सुरक्षा में सेंद लगाने से लेकर वहां से फरार होने तक का हर राज उगल दिया क्योंकि संसद के अंदर और बाहर हुई इस संसनी खेज घटना के बाद देश की तमाम सुरक्षा एजेंसियां उसकी तलाश में जुड़ गई थी सुत्रों का दावा है कि संसद के बाहर स्मोक कलर अटैक का वीडियो बनाने के बाद आरोपी ललित फरार हो गया था पुलिस सुत्रों के मताबिक पूच्टाच में ललित ने बताया कि 13 दिसंबर की रात खरीब 10 बजे वो दिल्ली से बस लेकर राजिस्थान के नागौर पहुचा वहाँ वो अपने दोस्त महेश से मिला सुत्रों के मताबिक ललित राजिस्थान से ही लगातार सारी चीजों पर नज़र रख रहा था लेकिन जब उसे लगा कि पुलिस की कई टीमें उसकी तलाश में जुटी है तो वो महेश के साथ दिल्ली आ गया और फिर बाद में उसने खुद ठाने जाकर पुलिस के सामने सरेंडर कर दिया जनब भूमी ममपुरी सुहावनी उत्तर दिसी बहसरजी बावनी अयोध्या करोनों की आस्था का गेंड भाव्यराम मंदर का दिव्यस्थल इस पुन्य भूमी पर होगा सबसे बड़ा उत्सव अयोध्या में तय है श्रीराम महापर्ण सिर्फ न्यूज एतिन इंडिया पर